जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे एसएससी कांस्टेबल जीडी के सेकेंड डे के फिजिकल रिव्यू के बारे में। देखिए दोस्तों, जिस भी कैंडिडेट का Height या चेस्ट में थोड़ा भी कम है, यानी कि पॉइंट जीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर या जीरो पॉइंट थ्री सेंटीमीटर, तो वैसे कैंडिडेट को यहाँ पे बाहर किया जा रहा है या ले लिया जा रहा है। इसके बारे में दोस्तों आपको बताएंगे। इसके अलावा दोस्तों जो रिजेक्शन स्लिप मिला है वो भी आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। इसके अलावा देखिए दोस्तों, कितने कैंडिडेट जो है आपका पर डे जो है यहाँ पे क्वालिफाई हो रहे हैं और मैक्सिमम कैंडिडेट दोस्तों यहाँ पे बाहर हो रहे हैं, तो उसके बारे में भी आपको बताएंगे। रनिंग में सबसे ज़्यादा क्यों फेल हो रहे हैं। और इसके अलावा दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर, क्योंकि दोस्तों आपका पीईटी पीएसटी जैसे ही समाप्त हो रहा है उसके कुछ घंटों बाद दोस्तों आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है वह चालू कर दिया जा रहा है, यानी कि डीवी जो है पीईटी पीएसटी के बाद आपका जस्ट जो है कंडक्ट कराया जा रहा है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन कौन से डॉक्यूमेंट चेक किए जा रहे हैं और डॉक्यूमेंट नहीं होने पर कितने दिन का समय मिल रहा है वो भी इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ पे जानते हैं कि देखिए दोस्तों, काफ़ी सारे कैंडिडेट जो है यहाँ पे Height और चेस्ट में आपका रिजेक्ट किए गए हैं। Height और चेस्ट में जो है काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पे रिजेक्ट हो रहे हैं। देखिए दोस्तों, ये कैंडिडेट का रिजेक्शन स्लिप आप देख सकते हैं, यहाँ पे रिजेक्शन स्लिप आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर देखेंगे इस कैंडिडेट को नोट क्वालिफाइड इन चेस्ट। देखेंगे दोस्तों इस कैंडिडेट का चेस्ट जो है अठहत्तर पॉइंट एट थ्री सेंटीमीटर यहाँ पे लिखा गया है। आप सभी को पता है अस्सी सेंटीमीटर चेस्ट की आवश्यकता होता है। तो दोस्तों यहाँ पे इस कैंडिडेट को बाहर कर दिया गया है। तो दोस्तों अगर आपका भी जो है चेस्ट एक सेंटीमीटर कम है या डेढ़ सेंटीमीटर कम है तो आपको दोस्तों यहाँ पे बाहर कर दिया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं लगभग एक पॉइंट कुछ सेंटीमीटर से जो है इस कैंडिडेट को यहाँ पे चेस्ट में बाहर किया गया है। तो अगर आप लोगों का चेस्ट कम है तो दोस्तों फिजिकल टेस्ट में आप ना जाए, वहाँ पे जाने से कोई भी आपको फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो इसलिए दोस्तों चेस्ट बिल्कुल आप माप कर जाइएगा पहले से ही, अस्सी सेंटीमीटर आपका बिल्कुल होना चाहिए, उससे थोड़ा भी कम है तो दोस्तों वहाँ पे रिजेक्ट आपको कर दिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं वन पॉइंट कुछ सेंटीमीटर से जो है इस कैंडिडेट को यहाँ पे चेस्ट में बाहर किया गया है। इसके अलावा देखेंगे दोस्तों Height में भी यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक सौ उनहत्तर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर लिखा गया है। जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से दोस्तों इस कैंडिडेट को देखेंगे नोट क्वालिफाइड इन Height में यहाँ पे बाहर किया गया है। तो आप समझ सकते हैं कि 0.5 सेंटीमीटर Height कम रहने पर भी बाहर यहाँ पे किया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों मैंने एक कैंडिडेट का देखे थे 0.2 सेंटीमीटर जो है कम था, उस कैंडिडेट को भी बाहर कर दिया गया था। तो आप समझ सकते हैं कि Height में भी दोस्तों आपका बिल्कुल एग्जैक्ट Height होना चाहिए 170 सेंटीमीटर। और दोस्तों अगर आपका रिलैक्सेशन है तो उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए, अगर थोड़ा भी Height कम है तो आपको वहाँ पे बाहर कर दिया जाएगा। हालांकि दोस्तों कुछ सेंटर पर आपको ले लिया भी जाएगा अंदर, लेकिन मैक्सिमम सेंटर पर जो है दोस्तों यहाँ पे जो है रिजेक्ट कर दिया जा रहा है, रिजेक्शन स्लिप आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों Height और चेस्ट जो है बिल्कुल आपका सही होना चाहिए, अगर कम है तो आप फिजिकल टेस्ट देने ना जाए, आपके लिए सही रहेगा।
इसके बाद देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे सवाल होगा कि कितने बच्चे जो है पास कर रहे हैं और कितने फेल कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको पता है कि पर डे जो है अभी जो है एक सप्ताह तक, एक सप्ताह तक दोस्तों जितने भी सेंटर है सभी सेंटर पर 100 कैंडिडेट को बुलाया जा रहा है। और देखिए दोस्तों, 100 कैंडिडेट में जो है मुश्किल से आपका 60 से 70 कैंडिडेट जो है वहाँ पे पहुँच रहे हैं, क्योंकि लगभग 30 परसेंट के आसपास कैंडिडेट जो है अनुपस्थित रह रहे हैं, लगभग 60-70 ही कैंडिडेट जो है फिजिकल सेंटर पर जा रहे हैं। और इसमें से दोस्तों आप मान के चलिएगा कि लगभग 10 कैंडिडेट जो है, 10 से 12 कैंडिडेट जो है आपका Height या चेस्ट में जो है बाहर हो जा रहा है। 10 से 12 कैंडिडेट, अलग अलग किसी सेंटर पर 15 कैंडिडेट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों मुश्किल से जो है 50 से 55 कैंडिडेट ही रनिंग में जो है आप भाग ले पा रहे हैं, 50 से 55 कैंडिडेट। और इसमें भी दोस्तों 50 परसेंट जो कैंडिडेट है वह बाहर हो जा रहा है रनिंग में, क्योंकि रनिंग में दोस्तों 50 परसेंट के आसपास जितने कैंडिडेट दौड़ाया जा रहा है उसमें से लगभग 50 परसेंट जो कैंडिडेट है रनिंग में फेल हो रहे हैं। और रनिंग में फेल होने के पीछे कारण आप सभी को पता होगा कि अभी काफ़ी ज़्यादा जो है धूप निकल रहा है, आप सभी को पता है गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा है, जिस कारण से मैक्सिमम कैंडिडेट जो है रनिंग में फेल हो रहे हैं। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, रनिंग में आपका जब रनिंग आपका कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। और देखिए दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात करते हैं, यहाँ पे डॉक्यूमेंट में जो है कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे इसके बारे में चलिए दोस्तों यहाँ पे डिटेल्स में जानते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें, एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती परीक्षा 2025 के अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए दोस्तों अगर आप सभी बुक परचेज करना चाहते हैं तो बेस्ट बुक आपके लिए रहेगा चक्षु पब्लिकेशन का। देखिए दोस्तों, ये एसएससी कांस्टेबल जीडी के लिए मैथ का बुक है और इस बुक के अंतर्गत एसएससी कांस्टेबल जीडी के एग्जाम में जिस जिस चैप्टर से प्रश्न पूछे जाते हैं वो सभी चैप्टर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे और इनसे अलग अलग टाइप के सभी प्रकार के प्रश्न, उसका सॉल्यूशन एंड आंसर इस बुक में आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों इस बुक में प्रीवियस ईयर के जो है सभी प्रश्न, उसका सॉल्यूशन देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन का जो है आपका REASONING के लिए अलग से बुक, मैथ के लिए अलग से बुक, SAMANYA GYAN के लिए अलग से बुक और Hindi के लिए अलग से बुक आता है। तो इन चारों बुक को परचेज करके आप अपनी कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। इसके परचेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी ले सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे डॉक्यूमेंट के बारे में जानते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो है आपका चेक किया जा रहा है, क्योंकि दोस्तों जैसे ही आपका सबसे पहले तो पीएसटी हो रहा है, पीएसटी में आपका Height, वेट और चेस्ट जो है मापा जा रहा है, ये सबसे पहले आपका फर्स्ट में हो रहा है। इसके बाद सेकेंड में दोस्तों आपका यहाँ पे पीटी हो रहा है, यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, जिसमें आपका रनिंग जो है कंडक्ट हो रहा है। और रनिंग क्वालिफाई करने के बाद थोड़ा सा आपको समय दिया जाएगा और उसके बाद दोस्तों आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डीवी जो है हो रहा है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद दोस्तों आपका मेडिकल टेस्ट लिया जा रहा है। देखिए दोस्तों, कल 23 सितंबर को फिजिकल हुआ था, तो कुछ सेंटर पर जो है मेडिकल टेस्ट के भी कुछ जो है यहाँ पे टेस्ट ले लिए गए थे। मेडिकल टेस्ट हालांकि एक दिन में फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों मेडिकल टेस्ट भी कुछ सेंटर पर लिए गए हैं, सभी सेंटर पर नहीं लेकिन कुछ सेंटर पर लिए गए हैं। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है पीटी क्वालिफाई करने के बाद कौन कौन से लगेगा ये आप सभी देख लीजिए। देखिए दोस्तों एडमिट कार्ड आप लेकर जाइएगा, दो एडमिट कार्ड आपके पास मिनिमम होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आधार कार्ड या पैन कार्ड या voter ID card, ID proof के रूप में कोई भी एक डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। आधार कार्ड आपके लिए सबसे बेहतर रहेगा, आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे टेंथ के जो सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट है ये आपको लेकर जाना होगा और दोनों ओरिजिनल होना चाहिए। और देखिए दोस्तों अगर आप सभी फॉर्म अप्लाई करते समय हाईएस्ट क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन फिल किए हैं तो इसका भी सर्टिफिकेट और मार्कशीट ले जाना होगा। दोस्तों अगर आपके पास जो है जैसे कि फॉर्म अप्लाई करते समय हाईएस्ट क्वालिफिकेशन पूछा जाता है, अगर आपने ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन फिल किए होंगे तो वो भी आप सर्टिफिकेट और उसका मार्कशीट लेकर जाइएगा। अगर ये नहीं रहेगा तो भी काम चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर आप फिल किए हैं तो लेकर जाइएगा, ये बेहतर रहेगा आपके लिए। इसके बाद दोस्तों डोमिसाइल सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। और निवास प्रमाण पत्र देखिए दोस्तों एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, एक साल तक का है तो आपका काम चल जाएगा। निवास प्रमाण पत्र दोस्तों अगर आपके पास नहीं है तो इसे जल्द से जल्द बना लीजिए। डोमिसाइल सर्टिफिकेट जिसे निवास प्रमाण पत्र बोलते हैं ये आपके पास होना चाहिए। ऑनलाइन माध्यम से आपका बनता है या ऑफलाइन माध्यम से भी इसे बना सकते हैं आप लोग। इसके बाद दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट, और देखिए दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट में सबसे ज़्यादा डाउट है कि कास्ट सर्टिफिकेट जो है क्रूशियल जो डेट है उसके पहले का होना चाहिए या बाद का भी चल जाएगा। दोस्तों क्रूशियल डेट आपको पता है कि तीस बारह दो हज़ार तेईस आपका था, तीस बारह दो हज़ार तेईस के पहले जो है क्रूशियल डेट था। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे बात करें तो क्रूशियल डेट के पहले का जो कास्ट सर्टिफिकेट है ये दोस्तों लगभग 90 परसेंट कैंडिडेट के पास आप मान के चलिएगा कि नहीं रहता है। लगभग 10 परसेंट ही कैंडिडेट बनवाते हैं, लेकिन 90 परसेंट कैंडिडेट के पास जो है क्रूशियल डेट के पहले का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होता है। तो दोस्तों अगर आपके पास नहीं है तो भी काम चल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे जो डीवी करते हैं ऑफिसर्स वो जानते हैं ये चीज़ कि काफ़ी मेहनत के बाद स्टूडेंट यहाँ तक पहुँचा है। तो दोस्तों वहाँ पे कोई प्रॉब्लम आपका नहीं होने वाला है। हालांकि नोटिफिकेशन में दिया होता है कि क्रूशियल डेट का पहले का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, लेकिन वहाँ पे अगर उसके बाद का भी है तो काम चल जाएगा। लेकिन दोस्तों आप इसे सेंट्रल वाला जो होता है वो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए सेंट्रल का। दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट की बात करें तो कास्ट सर्टिफिकेट में दोस्तों अगर आप ओबीसी से हैं तो सेंट्रल का जो एनसीएल होता है वो आपके पास होना चाहिए, सेंट्रल का होना चाहिए एनसीएल, ओबीसी जो कैटेगरी के कैंडिडेट है नॉन क्रीमी लेयर का। अगर आप एससी एसटी से हैं तो ये भी आपका सेंट्रल का होना चाहिए।
और ईडब्ल्यूएस से हैं तो ये भी सेंट्रल का आपका होना चाहिए। अब सवाल एक ये भी होगा कि जो फॉर्मेट नोटिफिकेशन में दिया गया है उस फॉर्मेट में होना चाहिए या ऑनलाइन जो सेंट्रल का बनता है उससे काम चल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आपके पास अभी टाइम है, देखिए अगर आपका फिजिकल एक सप्ताह बाद या दस दिन बाद है तो दोस्तों फॉर्मेट में जो सर्टिफिकेट आपका दिया गया है, फॉर्मेट जो आपका नोटिफिकेशन में दिया गया है उसी फॉर्मेट में आप बनाकर लेकर जाइएगा, क्योंकि वहाँ पे फॉर्मेट जो है कुछ सेंटर पर आपका मांगा जा रहा है कि उसी फॉर्मेट में होना चाहिए। दोस्तों ये डिपेंड करता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने वाले जो ऑफिसर होते हैं उनका नेचर कैसा है, क्योंकि उसके ऊपर पूरा डिपेंड करता है। अगर फॉर्मेट में आपका नहीं है तो बाहर भी कर सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों नोटिफिकेशन में जो ओबीसी का फॉर्मेट है, एससी एसटी का फॉर्मेट है और ईडब्ल्यूएस का जो फॉर्मेट है वो आपको दोस्तों बनाकर उसमें ले जाना है, सेंट्रल का होना चाहिए, वो फॉर्मेट ही सेंट्रल का है, आप बनाएंगे तो सेंट्रल का ही बनेगा। तो दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा कास्ट सर्टिफिकेट। और देखिए दोस्तों ओबीसी का जो है एनेक्सर आपका यहाँ पे सेवन में आपको देखने को मिल जाएगा। एनेक्सर सेवन जो नोटिफिकेशन है एसएससी जीडी का नोटिफिकेशन, उसके एनेक्सर सेवन में आपका ओबीसी का जो है फॉर्मेट मिल जाएगा। एनेक्सर सिक्स में दोस्तों एससी एसटी का और एनेक्सर एट में दोस्तों ईडब्ल्यूएस का फॉर्मेट मिलेगा। वो फॉर्मेट भी आपको आगे दिखाएंगे, यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों फॉर्मेट भी आप सभी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे फॉर्मेट आप सभी देख सकते हैं, एनेक्सर सिक्स जो है एससी एसटी का सर्टिफिकेट का है, ये फॉर्मेट आपके पास एससी एसटी से है तो आपका होना चाहिए। और यहाँ पे जो है डीएम लेवल तक का बना के लेकर जाइएगा, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का सिग्नेचर होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों अगर आप सभी ओबीसी से हैं तो अदर बैकवर्ड क्लास के लिए ये आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सेंट्रल का है, एनसीएल आपका ये सर्टिफिकेट होता है, does not belong to person या सेक्शन क्रीमी लेयर, यानी कि क्रीमी लेयर से बिलोंग नहीं करते हैं, एनसीएल का ये आपका फॉर्मेट है। और इसके अलावा एनेक्सर एट आपका ईडब्ल्यूएस का है, तो इसी फॉर्मेट में आपका बना होना चाहिए। अगर नहीं है तो दोस्तों जल्द से जल्द बना लीजिएगा, थोड़ा सा इसमें मेहनत लगता है, लेकिन अगर आप बना लेते हैं तो वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ऑनलाइन भी अगर आप लेकर जाते हैं, ऑनलाइन वाला जो बनता है सेंट्रल का, तो कुछ सेंटर पर वो भी एक्सेप्ट कर लिए जाते हैं, लेकिन दोस्तों आपके लिए बेहतर रहेगा कि फॉर्मेट में ही बना लीजिए। अगर आपके पास समय है तो बना लीजिएगा। और दोस्तों ये एक सप्ताह में आपका बन जाएगा, क्योंकि अगर आप जाते हैं जहाँ पे आपके एरिया में बनता है वहाँ पे कुछ रुपया देंगे तो जल्दी बना देते हैं। तो इसके बारे में तो आपको समझ में आ गया होगा, कास्ट सर्टिफिकेट का जो डाउट है ये आपका दोस्तों क्लियर हो गया होगा। इसके बाद देखिए दोस्तों Height वेट और चेस्ट रिलैक्सेशन, अगर आप सभी को Height वेट या चेस्ट में छूट मिला है तो इसका भी फॉर्मेट आपको एनेक्सर नाइन जो फॉर्मेट है नोटिफिकेशन में एनेक्सर नाइन, उसमें दोस्तों आपको इसका सर्टिफिकेट बनाकर लेकर जाना होगा। देखिए दोस्तों आपको पता होगा कुछ कैंडिडेट को, जैसे कि एसटी कैटेगरी वाले जो कैंडिडेट होते हैं उन्हें Height में छूट मिलता है। अगर दोस्तों अगर नॉर्थ ईस्ट से आप बिलोंग करते हैं जिसमें कुछ कम्युनिटी हो गया, इसके अलावा कुछ ऐसे स्टेट है जहाँ पे Height वेट चेस्ट में छूट दिया जाता है, तो उसका फॉर्मेट जो है एनेक्सर नाइन जो है नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। वो फॉर्मेट में आपका डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का या तहसीलदार का या सब डिविजनल जो मजिस्ट्रेट होता है उनका सर्टिफिकेट, सिग्नेचर जो है होना चाहिए। तो एनेक्सर नाइन जो है नोटिफिकेशन में आप देखिएगा, उसे दोस्तों टू कॉपी कराकर बनाना होगा सर्टिफिकेट उसका, अगर आप Height वेट या चेस्ट में आपको रिलैक्सेशन चाहिए तो, या मिल रहा है आपके स्टेट के तो। तो दोस्तों ये ज़रूरी है। एनसीसी अगर आप किए हैं तो लेकर जाइएगा, अन्यथा इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। और डॉक्यूमेंट में अगर कोई गलती है, डॉक्यूमेंट मिस्टेक है, कोई गलती है डॉक्यूमेंट में, तो आप एफिडेविट बनाकर लेकर जाइएगा। जैसे कि टेंथ क्लास के मार्कशीट या सर्टिफिकेट में नेम, डेट ऑफ बर्थ, इसमें कुछ मिसमैच है, या दोस्तों इसके अलावा अन्य डॉक्यूमेंट में, तो आप जो है एफिडेविट बनाकर लेकर जाइएगा। एफिडेविट जो है वहाँ पे आपका लगेगा। तो जो भी कैंडिडेट का फॉर्म अप्लाई करते समय कुछ गलती हो गया था या टेंथ के सर्टिफिकेट में कुछ गलती है जो कि आपका सेम नहीं है फॉर्म अप्लाई वाले डॉक्यूमेंट से, तो दोस्तों आप उस स्थिति में एफिडेविट जो है बनाकर लेकर जाइएगा, अन्यथा इसका भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो I hope आप समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।